महाराश्ट्र वधान सभा चुनाव के नतीजों आए काफी दिन हो गए हैं लेकिन बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है विपक्ष के लोग अभी महाराश्ट्र के आए चुनावी नतीजों पर लगातार सवाल ही खड़े कर रहे हैं और ऐसे में एक संसरी खेज आरोप शरत पवार के नेता जितेंद्र आवार ने जो की चौथी बार लगातार जीत कर आए हैं उन्होंने लगा दिया है दरसल चुनाव आयोग पर वो गंभीर आरोप लगाते वे कह रहे हैं कि हम री काउंटिंग की मांग क्या करें चुनाव आयोग ने तो पहले ही वियम मशीन का डेटा डिलीट कर दिया है यह बहुत चौकाने वाला बयान और बहुत चौकाने वाला आरोप है और इसको लिकर खबर देखिए लिखा हुआ है कि इवियम डेटा नश्ट किया दूसरी बार गिंती का क्या फाइदा शरत पवार की विधायक जितेंद्र आवाण का चुनाव आयोग पर आरोप आगे लिखा है कि इवियम को लेकर बड़ा घुटाला होने की बात कई है उन्होंने विधासबा चुनाव में उप्योग की गई इवियम का डेटा नश्ट किया जाने कारोप लगाया है उन्होंने ये भी कहा कि पुनर मदगर्णा के दोरान दूसरी इवियम को दिखाया जाएगा जिससे ये पता चल सके कि इवियम में कोई गड़बड़ी नहीं थी मीडिया से बाचीत में आवार ने कहा कि चुनाव हारे महाविकास अगारी के कई उमीदवारों ने पुनर मदगर्णा की मांग की है और उसके लिए निर्वाचन विभाग को प्रती इवियम 46,000 रुपए का भुकतान भी किया गया है लेकिन इवियम के भीतर दर्ज जानकारी नश्ट कर दी गई है तो उनका ये आरोप है कि 46,000 रुपए भी भर दिये गए है कि इवियम की रिकाउंटिंग की जा सके और लेकिन साती वो कह रहे है कि पुनर मदगर्णा में दूसरी इवियम दिखाई जाएगी और कहा वेबी का कि जिस मशीन में वोट डाला गया उसे नहीं दिखाया जाएगा और उसकी जगे पर दूसरी मशीन दिखाई जाएगी तो फिर दोबारा गिंती का क्या फाइदा अब देखें कि महराष्ट चुनाव में क्या क्या हो रहा है लगातार ये बताया जो रहा है कि वोटों की जो संख्या है वो बढ़ा दी गई है पिछले पात साल में जितने वोट नहीं बढ़े वो पाच महीने में बढ़ गए हर बदार सभा के अंदर ये आरोप लग रहे ह और भाजपा ने अपने 10,000 वोट पढ़ा लिए इसी तरह के आरोप अभी तक लगते रहे लेकिन जो अधिकार सुप्रीम वोट ने और चुनाव आयोग ने दिया था कि अगर आपको कहीं पर डाउट है कहीं पर अगर आपको शक है कि EVM मशीन में कहीं पर गड़ बड़ी ह तो आप पर्टिकुलर एक अमाउंट भर के उस वधान सभा की EVM मशीन की गिंती दोबारा से करवा सकते हैं जो उम्मीदवार पहले जो उम्मीदवार जो है दूसरे और तीसरे नंबर पर आता है वो ये कर सकता है कि पैसे भरे और दोबारा से रिकाउंटिंग करवा ले त इस वह एक किया कुछ कह रहे हैं पूरी ख़बर देखें घर qualcेजोंटिंग चाहिंग है मशीन का होना चाहिए जो ऊडाता से आता से अबently साथ बोला जा रहा है कि वो डाटा तो हमने वाइप आउट कर दिया हैancir हम नहीं आप डाटा दिखाएंगे आरा कांटिंग करें तो उसमें कोई आने वाला इ bolts को तो जाक है क्या जो डाटा हम हमारे जो डाटा के उपर हमें शक है वो डाटा आपने वाइप आउट कर दिया तो हम हम क्या अंदेग है कि यह सब छोरी छुपाने का काम ECI कर रही है और खास करके लोकसभा हरने के बाद जिस तरीके से वोट बढ़ाए गए पांच साल में पांच लाग बढ़ाए गए और चार-पांच महिने में 46 लाक्स सिर्फ महराष्ट्र में ऐसा हुआ है कि कभी चाहिए सेचालीस लाख लोग लाइन लगा के अरजी भरके गए और बुड का नाम आ गया है कि अधर दो दो साल लगते हैं नाम लाने के लिए कितने बार तो चार-चार बार फार्म बरना पड़ता है कि अधर में कल का दिन हो गया अभी आगे में किसकी मुलाकत देने वाला उसका पूछो ना यार तो उन्होंने पहले तो इवियम को लेकर आरोप लगाए कि इवियम का जो डेटा है वो वाइप आउट कर दिया गया है इसके लावा उन्होंने और भी कई सारे आरोप चार-पांच महीनों के भीतर महाराष्ट में अचानक 46 लाख वोट बढ़ गए और ऐसा ही आरोप आपको यात होगा कॉंग्रेस निता गुर्दीप सिंग सप्पल ने भी लगाए थी जो लगातार अस मामले को लेकर लिख रहे हैं उन्होंने कहा कि 5 साल में 32 लाख वोट ब पड़ गए तो ये ऐसे सवाल है जो बहुत गंफीर है और इनका जवाब जाहिर से बात है कि चुनाव आयोग ही दे सकता है और अब 3 दिसंबर को कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव आयोग ने मिलने करिव लाया है तो कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से जो आरोप लगाए ग जाओ तो या तो उन शिकायतों को सुना नहीं जाता या फिर बस उनको रख लिया जाता है और इस पर गोई एक्शन नहीं होता लेकिन अब जब महराज़ चुनाव के बाद से जबरदस तरीके से शिकायतों की बोचहार हुई है विपक्ष ने चुनाव आयोग को लपेटे जब वहाँ पर जाएगी तो चुनाव आयोग में क्या-क्या फैक्ट रखेगी और चुनाव आयोग उनका क्या-क्या जवाब देता है पैरहाल इवियम को लेकर के जो मामला है वो बहुत आगी तक बढ़ चुका है अब सवाल यही है इसमें तमाम विपक्षी पार्टियों जिस तरीके से जो समाजी संगठन है वो अब सामने आये हैं लेकिन चुनाव आयोग पर प्रेशर वो बना पाते हैं या फिर नहीं बना पाते हैं चुनाव आयोग क्या इन तमाम विपक्षी पार्टियों की बात सुनता है या नहीं सुनता है या सिरे से खारिच कर देता है ये सारी चीजे देखने वाली बात होंगी फिलाल इस कबर में बस इतना ही देश और दिन्या के तमाम बड़ी खबरे चानली के लिए देखते रहे हैं 4PN News Network नमस्कार झाल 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 याफ झाल झाल झाल